Hi friends, welcome back to my channel. कैसे हैं फ्रेंड्स आप सभी लोग? आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो आज के वीडियो में फ्रेंड्स मैं आपके साथ बिल्कुल न्यू आइडिया शेयर करने वाली हूं। और सबसे पहले तो फ्रेंड्स जिन जिन लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया है और जो लोग देखिए अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने वाले हैं फ्रेंड्स, तो मैं उन सभी लोगों को देखिए थैंक यू कहना चाहती हूँ फ्रेंड्स। बस अपना प्यार और सपोर्ट यूं ही बनाए रखिएगा। तो आज के वीडियो में फ्रेंड्स हम देखिए मार्केट में मिलने वाले जो table runner होते हैं, बेड रनर होते हैं, उनको हम देखिए घर पर ही बना के रेडी करेंगे और बिल्कुल नए तरीके से और आसान तरीके से हम इसको बनाएंगे। बनाने का जो तरीका है वो बिल्कुल आसान है, तो प्लीज़ फ्रेंड्स आप एक बार वीडियो को पूरा देख लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, सिलाई करने के बाद अक्सर छोटे-छोटे कपड़े बच जाते हैं। तो यदि आपके पास देखिए कुर्ती से बचा हुआ कपड़ा है, सूट से बचा हुआ कपड़ा है, या फिर देखिए सलवार से बचा हुआ कपड़ा है, कोई भी बचा हुआ कपड़ा है, या फिर कोई ब्लाउज़ पीस है, दो तीन कलर की ब्लाउज़ पीस आप यहाँ पे ले लीजिएगा, तो उनसे भी आप ये वाला आइडिया देखिए बना के रेडी कर सकते हैं। और बिल्कुल देखिए बहुत ही कम खर्चे पे मार्केट में मिलने वाली महंगी चीज़ हम घर पे बना के रेडी करेंगे। तो यहाँ पे देखिए साढ़े पाँच इंच बाई साढ़े पाँच इंच पे मैंने कपड़े के इस तरीके से देखिए सेम साइज पे मैंने छोटे-छोटे पीसेस देखिए कट कर लिए हैं। इनका जो साइज है वो साढ़े पाँच इंच हमको रखना है, लंबाई भी साढ़े पाँच इंच रखेंगे, चौड़ाई भी साढ़े पाँच इंच रखेंगे। और देखिए यहाँ पे मैंने तीन कलर के कपड़े मैंने कट करे हैं। आप तीन कलर पे, चार कलर पे देखिए मल्टी कलर पे भी आप इसको बना सकते हैं। जितना इसको कलरफुल बनाएंगे उतना ज़्यादा अच्छा लगेगा फ्रेंड्स। अब ये देखिए आ, मैंने यहाँ पे नीचे की तरफ मैंने दूसरे कलर का कपड़ा रखा है और ऊपर की तरफ ये जो मैंने कपड़ा रखा है उसको दूसरे कलर का रखा है, उल्टा करके रखा है। और एक सिलाई लगाई मैंने और फिर ऊपर की तरफ से मैंने टॉप सिलाई लगा दी। तो इस तरीके से देखिए सेट करते हुए हम सिलाई लगाएंगे। तो जैसे मैं देखिए इनको जोड़ रही हूँ ना, अलग-अलग कलर पे जोड़ के मैं इनको रेडी करूँगी, तो वैसे ही इनको हमको जोड़ के रेडी करना है। देखिए कोई भी कलर जो है वो रिपीट नहीं होना चाहिए। तो जैसे मैं सिलाई लगा रही हूँ फ्रेंड्स, तो मैं आपको ना पूरे कपड़ों पे देखिए सिलाई लगा के दिखाऊंगी कि जैसे मैं ये देखिए इस तरीके से हमको सेट करके सिलाई लगाना है और पास पे ही इस तरीके से हम रखते जाएंगे, जिससे कि देखिए हमको दिखाई भी देगा कि हम किस तरीके से हमको सिलाई लगाना है। तो ये देखिए तीन यहाँ पे मैंने पीसेस जोड़ के रेडी कर लिए हैं। अब ये देखिए इसको भी हम जोड़ लेंगे और इस तरीके से सेट करके रखते जाएंगे। तो इसी तरीके से देखिए इनको हमको जोड़ के इनको रेडी करना है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स बड़ा छोटा साइज आप बना सकते हैं। तो यदि आप देखिए बेड के लिए बेड रनर बना रहे हैं तो आपको थोड़ा बड़ा साइज पे इसको रेडी करना पड़ेगा, ये जो डिज़ाइन हम बना रहे हैं। और यदि आप टेबल के लिए बना रहे हैं तो आप टेबल का पहले साइज ले लीजिएगा, फिर उसके हिसाब से आप बनाइएगा। तो जिस साइज पे आपकी टेबल है उससे आपको देखिए दस पंद्रह इंच आपको एक्स्ट्रा ही इसको बना के रेडी करना है। तो जिस साइज़ पे आपकी टेबल है तो सबसे पहले तो उस साइज़ पे आपको ये डिज़ाइन बना के रेडी करना है। जैसे कि आपकी टेबल का जो साइज़ है ऊपर की तरफ 46 इंच यदि लंबाई है टेबल की तो आपको 46 इंच पे ही ये डिज़ाइन बना के आपको पहले रेडी कर लेना है। और बचे हुए कपड़ों से, ब्लाउज़ पीस से आप इसको बना सकते हैं ये जो डिज़ाइन है। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने अलग-अलग कलर के कपड़े जोड़ के रेडी कर लिए हैं। अब ये देखिए इनको इस तरीके से एक कपड़े को नीचे सीधा रखना है, फिर ऊपर की तरफ ये देखिए कपड़े को इस तरीके से उल्टा करके रखेंगे और बीच की ये जो सिलाइयाँ हैं उनको मिला के हमको सिलाई लगानी है। तो एक सिलाई मैंने लगा ली। अब ऊपर की तरफ से देखिए फ्रेंड्स टॉप सिलाई भी लगा देंगे, जिससे कि जो सिलाई है वो पक्की हो जाएगी, तो खुलेगी नहीं सिलाई। अब ये देखिए बस अलग-अलग कलर पे इस तरीके से देखिए सेट करके हमको इनको जोड़ना है। बहुत ही आसान है इनको जोड़ना। बस कोई भी कलर जो है वो देखिए रिपीट नहीं होना चाहिए, जिससे कि इसका जो लुक है ना अच्छा आएगा। तो इसी तरीके से देखिए इनको हम जोड़ के एक बड़ा सा पीस यहाँ पे हम बना के रेडी कर लेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स इनको मैं जोड़ लेती हूँ और वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा फ्रेंड्स। आज की जो वीडियो है वो आपको बहुत ही पसंद आएगी। मार्केट में मिलने वाली महंगी महंगी चीज़ें आप घर पर ही बहुत ही कम खर्चे पे बना सकते हैं। तो चलिए पहले हम इनको जोड़ के पूरा रेडी कर लेते हैं। और यहाँ पे ये जो हम डिज़ाइन बना रहे हैं फ्रेंड्स, तो इस ट्रिक से आप ना door mat बना सकते हैं, floor mat बना सकते हैं, चटाई बना सकते हैं आप, और आसन पूजा में बैठने के लिए आप आसन भी बना सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें इस नई ट्रिक से आप बना सकते हैं और बनने के बाद ये ना बहुत ही अच्छा बन के रेडी होता है। तो यहाँ पे ये देखिए मैं आज के वीडियो में आपके साथ table runner शेयर कर रही हूँ। तो इस तरीके से जिस तरीके से हम table runner बना के रेडी करेंगे तो उस तरीके से आप देखिए mat वगैरह भी बना सकते हैं। तो सारे पीसेस देखिए यहाँ पे इस तरीके से हमने जोड़ के रेडी कर लिए हैं और एक बड़ा सा पीस हमने यहाँ पे बना के रेडी कर लिया है। तो ये देखिए सारे पीसेस मैंने इस तरीके से जोड़ लिए हैं। अब जो भी एक्स्ट्रा जो भी कपड़ा थोड़ा बहुत देखिए साइडों पे है उसको पहले हम कट कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से साइडों से जो कपड़ा है वो पूरा मैंने देखिए कट कर दिया। और ये देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हमने जोड़ के इसको देखिए इसकी जो चौड़ाई है वो 10 इंच है और इसकी जो लंबाई आपको रखना है तो आपके टेबल के साइज पे रखना है। तो मेरे जो टेबल का जो साइज है वो 46 इंच है, लंबाई हमको 46 इंच रखना है।
और चौड़ाई यहाँ पे 10 इंच आई है। अब आपको क्या करना है, इसके ऊपर देखिए अच्छे से पहले आप प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि जो सिलवटें वगैरह है कपड़े पे वो देखिए अच्छे से सेट हो जाएंगी। तो एक बार आपको अच्छे से इस पे प्रेस करना है। तो यहाँ पे अब देखिए प्रेस करने के बाद यहाँ पे फ्रेंड्स हमको, आपके पास यदि कोई देखिए पुराना कंबल है तो आप कंबल का यूज कर लीजिए। पुराना कंबल है, शॉल है तो उनका भी आप यूज कर सकते हैं। या फिर आपके पास देखिए कपड़ों से निकलने वाली फोम सीट है तो आप उसका भी यूज कर सकते हैं। इस तरीके से रख के आप फोम का भी यूज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे देखिए कंबल का यूज करूँगी। तो कंबल से देखिए मैंने यहाँ पे सिंगल पीस यूज किया है। यदि आप डोरमेट या floor mat बना रहे हैं तो आपको यहाँ पे डबल पीस कंबल के लगाना है, या फिर आप फोम सीट भी लगा सकते हैं, पेंट का कपड़ा भी आप लगा सकते हैं। यदि आप इसको बैठने के लिए बना रहे हैं, फर्श पे बैठने के लिए आप चटाई वगैरह बनाएंगे इस तरीके से, तो आपको यहाँ पे 2-3 लेयर कंबल की लगानी है, जिससे कि मोटा बन के रेडी होगा। और मैं table mat बना रही हूँ तो मैंने सिंगल ही इसको लगाया है। अब देखिए नीचे मैंने ब्लैंकेट का कपड़ा रखा, ऊपर की तरफ ये जो हमने यहाँ पे पीसेस जोड़ के जो रेडी किए थे उनको रखा है और चारों तरफ से मैंने पिनअप कर लिया है। और फिर हम इस पे सिलाई लगाएंगे। एक बार आप पिनअप कर लीजिएगा या फिर कच्ची सिलाई लगा लीजिएगा, जिससे कि जो कपड़े हैं वो इधर उधर फिसलेंगे नहीं और आपकी जो सिलाई है वो अच्छे से लग के रेडी हो जाएगी। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने सिलाई लगा ली है इस पर चारों तरफ। तो इस तरीके से अब इसको देखिए क्विल्ट करना है। तो इसको क्विल्ट कैसे करना है फ्रेंड्स, ये देखिए जिस तरीके से ये मैं तिरछी सिलाई लगा रही हूँ ना, ऐसे क्विल्ट हमको करना है। अब इस पे हमने एक सिलाई लगा ली। अब थोड़ा उसके नीचे की तरफ ये जो बॉक्स है वहाँ पे भी देखिए इस तरीके से हमको तिरछी सिलाई लगा के हमको क्विल्ट करना है। तो पूरी लंबाई पे हम इसको क्विल्ट करके रेडी कर लेंगे, जिससे कि ये जो हमारी जो ऊपर का जो कपड़ा है और जो ब्लैंकेट है वो आपस में अच्छे से अटैच हो जाएंगे। तो इस तरीके से देखिए बहुत ही मुलायम सा बन के ये रेडी होता है। और 2-3 लेयर आप ब्लैंकेट की लगाएंगे तो बहुत ही मुलायम बनेगा। अब आपके पास कोई देखिए बचा हुआ कपड़ा है सूट का, सलवार का, या फिर कोई प्लेन कलर की साड़ी है तो आप उसका भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मेरे पास ये कपड़ा रखा हुआ है, तो इसी से हम बनाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स 57 इंच इसकी मैंने लंबाई रखी है और 26 इंच मैंने कपड़े की चौड़ाई रखी है, जो रेड वाला जो कपड़ा है। और ये जो हमारा सिंगल पीस था जिसको हमने रेडी किया था तो उसकी 42 इंच यहाँ पे लंबाई है और 10 इंच चौड़ाई है। तो ये देखिए जो रेड वाला कपड़ा है इसकी जो चौड़ाई है 26 इंच है और लंबाई मैंने रखी है 57 इंच। तो इसी साइज पे कपड़े को रेड वाले को कट करना है। अब ये देखिए इसका बीच सेंटर हम निकालेंगे तो ऊपर की तरफ से देखिए मैंने 8 इंच पे इस तरीके से किनारे पे निशान लगाया है। अब ये देखिए दूसरी तरफ भी हम 8 इंच पे इस तरीके से निशान लगा लेंगे।
तो इसी तरीके से देखिए किसी भी साइज पे आप बना सकते हैं। ऊपर की तरफ हमको जो है दोनों तरफ किनारों पे आठ आठ इंच एक्स्ट्रा रखना है और साइडों पे भी हमको आठ आठ इंच रखना है। तो इस तरीके से देखिए बीच सेंटर निकाल के मैंने बीचों बीच पे ये जो हमने डिज़ाइन बनाई थी उसको मैंने रख लिया है। अब ये देखिए साइडों पे भी आठ इंच है दोनों तरफ साइडों पे, और इस तरफ किनारे पे भी दोनों तरफ आठ आठ इंच है। तो इसी तरीके से हमको किसी भी साइज पे जब हम बनाएंगे तो हमको इसी तरीके से चारों तरफ जो है आठ आठ इंच हमको एक्स्ट्रा रखना है कपड़े को। अब ये देखिए, अब ये जो बीच में ये जो हमारा डिज़ाइन है ना उसको देखिए उल्टा करके हम रखेंगे। अभी मैंने सीधा करके आपको दिखाया था। अब ये जो कॉर्नर है, कॉर्नर को ये देखिए बीच सेंटर पे ये जो चौक से मैंने निशान लगाए हैं वहाँ पे रख के हमको ये देखिए इस तरीके से उल्टा करके इसको रख लेंगे। अब हम सिलाई लगाएंगे तो पहले मैं पिनअप करके आपको दिखाती हूँ कि कैसे देखिए हमको इसको जोड़ के रेडी करना है। तो मैंने कुछ पिन ले ली है, आपके पास पिन नहीं है तो आप कच्ची सिलाई लगा लीजिएगा। अब ये जो रेड वाला कपड़ा है और ये जो ये देखिए जो हमने बना के जो रेडी किया था जो डिज़ाइन, उनको दोनों को इस तरीके से देखिए दोनों कपड़ों को इस तरीके से हम पकड़ेंगे और जैसे मैं पिनअप कर रही हूँ तो वैसे ही हम पहले पिनअप कर लेंगे या कच्ची सिलाई लगा लेंगे। और जैसे मैं एक तरफ पिनअप कर रही हूँ फ्रेंड्स तो वैसे ही हमको दूसरी तरफ भी पिनअप करके इसको रेडी करना है। तो ये देखिए इस तरीके से हम इसको पूरा पिनअप कर लेंगे, जिससे कि हमको ना सिलाई लगाने में आसानी होगी और आपको देखिए समझने में भी आसानी होगी इस तरीके से। तो एक तरफ मैंने पिनअप कर लिया, अब दूसरी तरफ भी हमको इसको पिनअप करना है। तो ये देखिए इस तरीके से दोनों कपड़ों को पकड़ना है और बस जैसे मैं पिनअप कर रही हूँ वैसे ही हमको पहले पिनअप करके इसको पूरा रेडी कर लेना है इस तरीके से, जिससे कि जब हम सिलाई लगाएंगे तो बहुत ही आसान तरीके से सिलाई हो जाएगी और कपड़े इधर उधर फिसलेंगे भी नहीं। तो इस तरीके से मैंने इसको रेडी कर लिया है। चलिए अब मैं आपको इस पे सिलाई लगा के दिखाती हूँ। तो ये देखिए पिन को निकालते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे, बहुत ही इजी है। तो एक तरफ देखिए किनारे किनारे पे आधा इंच पे हमको सिलाई लगाना है, आधा इंच कपड़े को दबाते हुए हम पूरा जहाँ तक ये देखिए इस तरीके से हम सिलाई लगा लेंगे एक तरफ, और फिर सेम तरीके से हम दूसरी तरफ भी हम सिलाई लगा लेंगे। और किसी भी नॉर्मल सिलाई मशीन पे आप इसको बना सकते हैं। तो ये देखिए एक तरफ मैंने सिलाई लगा ली, अब दूसरी तरफ भी ये देखिए फ्रेंड्स पिन को निकालते जाएंगे और सिलाई लगा के इसको भी हम पूरा रेडी कर लेंगे।
दोनों तरफ देखिए इसी तरीके से सिलाई लगाना है जैसे मैंने सिलाई लगा के इसको रेडी किया है। अब ऊपर की तरफ ये देखिए इस तरीके से हम इस पे सिलाई लगा के इसको रेडी करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स पहले मैं आपको अच्छे से देखिए बताती हूँ कि कहाँ हमको ऊपर की तरफ सिलाई लगाना है। ये देखिए दोनों तरफ किनारों को पकड़ना है और बस सिंपल देखिए सिलाई लगा लेना है। तो इस तरफ देखिए बस सिंपल सिलाई लगा लेंगे हम यहाँ पे आधा इंच कपड़े को दबाते हुए ऊपर की तरफ। और ये देखिए इस तरफ किनारे पे भी इस तरीके से कपड़े को पकड़ेंगे और किनारे किनारे पे सिलाई लगा लेंगे ऊपर की तरफ। तो ये देखिए चलिए मैं आपको ये देखिए सिलाई लगा के दिखाती हूँ। दोनों कपड़ों को इस तरीके से पकड़ा और बस आधा इंच कपड़े को दबाते हुए हम सिलाई लगा लेंगे। तो बहुत ही आसान है फ्रेंड्स, एक बार ना आप वीडियो को पूरा ध्यान से देख लेंगे तो बहुत ही आसान तरीके से आप बना लेंगे इसको। और एक बार वीडियो को आप देख लेंगे तो देखिए आपको जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं, कटिंग वगैरह जो भी हैं, तो आपको अच्छे से समझ पे आ जाएगा और फिर बहुत ही आसान तरीके से आप बना लेंगे। अब ये देखिए इस तरीके से हमने सिलाई लगा ली, अब इसको हम पलट लेते हैं। तो बहुत ही ईजी है और इसके जो कोने हैं दोनों कोनों को हम देखिए अच्छी तरीके से हम निकाल लेंगे। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से ये रेडी हो गया है। तो ये देखिए कॉर्नर को अच्छी तरीके से निकाल लेना है। कोई भी नुकीली चीज़ से इसके जो दोनों कोने हैं किनारों के, उनको अच्छी तरीके से आप निकाल ली के सेट कर लीजिएगा। तो इस तरीके से देखिए अब ये ना अपने आप ही रेडी हो जाता है, बस इसको पलटते हैं हम और इसको जो सेफ है वो अपने आप ही आ जाता है। अब देखिए ये जो डिज़ाइन है उसको अच्छी तरीके से बीचों बीच पे आप सेट कर दीजिएगा। और ये देखिए कपड़ों को भी जैसे मैं सेट कर रही हूँ ना वैसे ही हमको इसको सेट करना है। और एक बार देखिए जहाँ पे मैंने पिनअप किया है वहाँ पे आप पिनअप कर लीजिएगा। तो ये देखिए एक तरफ मैंने कपड़ों को सेट कर लिया, अब दूसरी तरफ भी ये देखिए इस तरीके से पहले हम अच्छे से कपड़ों को फैला के इस तरीके से अंदर की तरफ कपड़े को फोल्ड करना है थोड़ा सा, और इस तरीके से ये देखिए सेट हो जाता है ये अपने आप ही। जब आप इसको बनाएंगे और पलटेंगे ना तो ये अपने शेप पे अपने आप ही आ जाता है। अब इसको देखिए पिनअप कर लिया मैंने इस तरफ भी, तो ये पिनअप हो गया है। अब हमको इस पे करना है एक बार प्रेस। प्रेस आप ज़रूर करिएगा और जब आप इस पे प्रेस करेंगे तो ये पूरा अच्छे से सेट हो जाएगा। अब जब आप इस पे सिलाई भी लगाएंगे ना तो देखिए इसकी जो किनारे जो हैं वो अच्छे से सेट हो जाएंगी, बन जाएंगी। तो आप जब सिलाई लगाएंगे तो कपड़े इधर उधर देखिए फिसलेंगे भी नहीं। तो एक बार आपको प्रेस ज़रूर करना है। तो इस तरीके से देखिए मैंने रेडी कर लिया और बहुत ही सुंदर बन के रेडी हुआ है। अभी हम इसको ना और भी ज़्यादा सुंदर बना के रेडी करेंगे। अब ये देखिए जहाँ पे मैंने पिनअप किया था वहाँ पे देखिए इस तरीके से किनारे किनारे हम सिलाई लगा लेंगे, जिससे कि जो खुला हुआ कपड़ा था यहाँ से वो सेट हो जाएगा। ये देखिए तो दूसरी तरफ किनारे पे भी पिन को निकाल के हम सिलाई लगा लेंगे इस तरीके से। तो आप चाहें तो अब इसको देखिए बिल्कुल यूज करने के लिए रेडी है।
इस तरीके से आप इसको यूज कर सकते हैं। पर अभी देखिए मैं इसको थोड़ा सा और रेडी करूँगी, तो आप इसको इस तरीके से भी यूज कर सकते हैं फ्रेंड्स, या फिर देखिए आपके पास कोई साड़ी से निकली हुई चौड़ी लेस है तो उसको यूज करना है हमको यहाँ पे। तो मेरे पास ये देखिए ये लेस रखी हुई है और मैं सिलाई करती हूँ तो मेरे पास लेस वगैरह रखी रहती हैं। अब देखिए जहाँ से मैं लेस लगाना स्टार्ट कर रही हूँ वहीं से आपको स्टार्ट करना है। तो दोनों तरफ में से किसी भी एक तरफ से ये देखिए जहाँ पे हमने इसको सेट किया था कॉर्नर पे, वहाँ से हमको इसको स्टार्ट करना है। और लेस को मैंने थोड़ा सा एक इंच अंदर रखा है। और ये देखिए फ्रेंड्स जैसे मैं लेस को लगा रही हूँ ना तो उसी तरीके से लगाइएगा। और ये जो यहाँ पे ये जो कॉर्नर आते हैं ना वहाँ पे देखिए हमको हल्का सा यहाँ पे लेस को फोल्ड करना है। तो अभी देखिए ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स कि मैं किस तरीके से इसको फोल्ड करती हूँ। ये देखिए एक बार बस इस तरीके से हम फोल्ड करेंगे और ये देखिए इस तरीके से ये सेट हो जाती है। तो चौड़ी लेस जो होती हैं उनको ना बहुत से लोगों को देखिए लगाने में दिक्कत होती है, तो इस तरीके से एक बार फोल्ड कर दीजिएगा आप, तो आपकी जो लेस है वो आसान तरीके से लग जाएगी। और कोई भी देखिए साड़ी से निकली हुई लेस है, कोई भी पुरानी लेस यदि आपके पास पड़ी है तो उसको लगा लीजिएगा, तो जिससे क्या होगा इसका जो लुक है वो थोड़ा सा और भी अच्छा आने लगेगा। वैसे तो आप इसको बिना लेस के भी यूज कर सकते हैं। अब ये जो कॉर्नर आया है फ्रेंड्स, ये देखिए जो तिकोने पे जो हमारा ये कॉर्नर बना है, ये यहाँ पे भी हमको एक हल्की सी चुन्नट दे देना है। देखिए इस तरीके से एक बार हल्का सा फोल्ड कर देंगे तो इस तरीके से जब आप लेस को लगाएंगे तो आपकी लेस जो है बहुत ही अच्छे से लग के रेडी होगी और चौड़ी से चौड़ी लेस भी आप इस पे लगा सकते हैं। और बहुत ही कम खर्चे पे ना मार्केट में मिलने वाली महंगी चीज़ आप बना सकते हैं। और इस तरीके का table runner यदि आप मार्केट से लेंगे तो वो 500 से 600 रुपये से तो कम का नहीं आएगा। पर इस तरीके से देखिए बचे हुए कपड़े हैं तो उनसे आप ना घर पे इसको बना सकते हैं और बहुत ही कम खर्चे पे ये आपका बनके रेडी भी हो जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स पहले हम इसके चारों तरफ लेस लगा लेते हैं, फिर मैं आपको इसका फाइनल लुक दिखाऊंगी। तो ये देखिए जहाँ पे भी ये कॉर्नर आते हैं वहाँ पे हमको थोड़ा सा कप लेस को फोल्ड करना है। तो इस तरीके से आपकी ये जो लेस है वो बहुत ही आसान तरीके से लग जाएगी। तो ये देखिए यहाँ पे भी हम हल्का सा लेस को फोल्ड कर देंगे तो इस तरीके से बहुत ही अच्छे से हमारी जो लेस है वो लग के रेडी हो जाती है। और फ्रेंड्स देखिए जो लोग सिलाई कर लेते हैं तो वो तो लेस को देखिए बिल्कुल आसान तरीके से लगा लेंगे, पर जो अभी अभी देखिए सिलाई सीखना जिनने स्टार्ट किया है तो आप इस तरीके से जैसे मैंने लेस को लगाया है वैसे ही आप लेस को लगाइएगा। आपको देखिए बिल्कुल आसान तरीके से चौड़ी वाली जो लेस होती है वो लगाते आपको बन जाएगी। और फ्रेंड्स आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करना और चैनल को देखिए सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा और बेल आइकन को भी ज़रूर ऑन करिएगा, जिससे कि मैं जब भी कोई नई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो ये देखिए हमने लेस को लगा लिया है। अब जो एक्स्ट्रा लेस है उसको हम कट कर देंगे और ये देखिए इस तरीके से ओवरलेप करते हुए लेस को हम सिलाई लगा लेंगे। और कितने आसान तरीके से देखिए हमने चौड़ी वाली जो लेस है उसको लगा के रेडी कर लिया है। तो इस तरीके से देखिए आप इसको bed runner के जैसे यूज कर सकते हैं। बहुत ही सुंदर बना है, बहुत ही प्यारा बन के रेडी हुआ है। बस यदि आपको देखिए bed runner के लिए बस आपको इसकी थोड़ी सी लंबाई 10 इंच लंबाई बस आपको एक्स्ट्रा रखना है। और बहुत ही प्यारा बन के रेडी हुआ है फ्रेंड्स। बचे कुचे कपड़ों से इसको table mat के जैसे आप यूज कर सकते हैं, डाइनिंग टेबल पे बिछा सकते हैं, floor mat के जैसे आप इसको यूज कर सकते हैं, छोटे साइज पे door mat के जैसे आप इसको बना सकते हैं। आज की वीडियो कैसी लगी है फ्रेंड्स कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो को देखिए ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। और आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर ऑन करिएगा, जिससे कि देखिए मैं जब भी कोई नई वीडियो डालूंगी उसका नोटिफिकेशन जो है ना वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। तो देखिए फ्रेंड्स बहुत ही सुंदर ये हमारा table runner बन के रेडी है। I hope आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। मिलेंगे जल्दी एक नए वीडियो में नए आइडिया के साथ।